सबसे पहले प्रहार में बात करने वाले हैं टू वे जिहादी प्लान की। आखिर कौन खेल रहा है ट्रेन को डीरेल करने का खतरनाक खेल, क्योंकि बार बार साजिश का एक ही पैटर्न दिखाई दे रहा है। आखिर देश के रेलवे नेटवर्क को कौन निशाना बनाना चाहता है? क्या कालिंदी एक्सप्रेस को उड़ाने की तैयारी थी? सोचिए, ट्रैक के पास पेट्रोल मिलता है, माचिस मिलती है, सिलेंडर मिलता है, तैयारी तो ऐसी लग रही थी। गोधरा पार्ट टू की तैयारी की बात कही जा रही है। इसके अलावा खबर सूरत से भी सामने आई। सूरत में गणेश पांडाल पर नफरती पत्थर बरसाए गए हैं। छह लोगों की इस मामले में गिरफ्तारी भी हुई है, लेकिन क्या यह भी साजिशन किया गया है, इस पर भी आपको पूरी डिटेल बताएंगे। और दूसरी खबर जो आज प्रहार में इंपॉर्टेंट रहने वाली है, अब वो जानकारी आपके सामने रखें, जहां कुछ दिनों में जम्मू कश्मीर में चुनाव होना है। सेना और प्रशासन मुस्तैद है, भारत के दुश्मनों का चुन चुन कर सफाया हो रहा है, लेकिन आतंकी अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे। घाटी को शांति उसकी बनी रहे, इसकी ओर बढ़ता देखकर आतंकी परेशान हैं, बौखलाए हुए हैं और घात लगाकर हमला करने को तैयार बैठे हैं। लेकिन उन्हें शायद ये नहीं पता कि भारत के सुरक्षा बल आतंकियों से कई कदम आगे चल रहे हैं। आंख उठाकर देखने वालों का अंजाम क्या होगा, ये भारतीय सेना ने एक बार फिर से बताया। इस पर भी आपको डिटेल में जानकारी देंगे, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं नफरती प्लान की, जो सरहद पार से आ रहा है। वो जो प्लान तैयार किया गया है, जिहादी प्लान, उस पर बड़ा खुलासा करने वाले हैं, बड़ी जानकारी आपको देने वाले हैं।
संजोग नहीं, एक प्रयोग भारत को अस्त व्यस्त करने का ये साजिश है। कांग्रेस ने एक टूल किट बनाया है भारत के ट्रेन, वो ट्रेन तो गोधरा बन जाता।
गुजरात की शांति को ठेस पहुंचाने वाले, चाहे वो कोई भी लोग हो, उन्हें नहीं छोड़ा जाएगा।
तो एक गणेश पंडाल के ऊपर जो है कुछ बच्चों ने जो है पत्थर मारा, मुस्लिम की तरफ पत्थर मारा चालू हुआ, फिर बाद में दोनों तरफ से पत्थर मारा में जो थोड़ा सा पुलिस को भी इंजरी हुई है।
तो एक नए तरह का जिहादी प्लान तैयार कर लिया गया, साजिश नजर आ रही है। आप रेलवे भी देख पा रहे हैं और जिस तरह से गणेश पांडाल पर सूरत में हमला हुआ है उसकी भी झलक यहां देख रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि सरहद पार से ये भड़काने की साजिश हो रही है, तैयारी वहां से की जा रही है और घटनाएं यहां भारत में होती दिखाई दे रही हैं। बाकायदा इसके लिए पूरी प्लानिंग की गई है, भड़काऊ बोल बोले गए हैं। क्या कुछ हो रहा है, किस तरह से ये प्लान चलाया जा रहा है, कैसे स्लीपर सेल्स को एक्टिव किया जा रहा है, ये अब हम आपको डिटेल में बताने वाले हैं। चलिए सबसे पहले आपको हम दो तस्वीरें दिखाएंगे। ये दो तस्वीरें, तीन तस्वीरें आपके लिए बहुत जरूरी हैं, क्योंकि ये घटनाएं जो हो रही हैं, जो हम बोल रहे हैं कि प्लान तैयार किया हुआ, कैसे किया है, जरा देखिए और समझिए। तस्वीरें देख लीजिए आप। पहली तस्वीर देखिए, कानपुर की जो घटना, रेल उड़ाने की जो साजिश की गई, जो तैयारी यहां थी वो बड़े नुकसान की थी। विश्वास मानिएगा, क्योंकि यहां पर पेट्रोल मिलता है, सिलेंडर मिलता है, माचिस मिलती है, यानी क्या बड़ा धमाका करने की साजिश थी? ये तमाम सवाल हैं। दूसरी तस्वीर सूरत की आप देख रहे हैं, जहां गणेश उत्सव में पांडाल के बाहर पत्थर बरसाए जाते हैं, छतों से पत्थर बरसाए जाते हैं और निशाना बनाया जाता है। हालांकि ये राहत की बात रही कि गणेश जी की मूर्ति को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। लेकिन बरेली से भी खबर सामने आई, जहां पर रातों रात अवैध निर्माण कर लिया गया। तीन तीन मीनारें, जहां पहले सिर्फ टाइल्स का काम चल रहा था, फर्श का काम चल रहा था छत पर, वहां रातों रात तीन तीन मीनारें, अवैध तीन तीन मीनारें खड़ी की गई। हालांकि उसे प्रशासन ने, क्योंकि अवैध थी, उन्हें हटाने को कहा और हटा भी दी गई है। लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये जो प्लान है यह अलग अलग जगहों से एक्टिव हो रहा है। जब हम आपसे कह रहे हैं कि सरहद पार से ये साजिश की जा रही है, तो सरहद पार से साजिश के तार जुड़ते भी दिखाई दिए। एक ऐसा बयान, एक ऐसा भड़काऊ बयान जो लगातार वायरल पिछले कुछ दिनों में हुआ है, वो अब आपको सुनवाते हैं पहले, फिर इस पर बात करेंगे।
यानी फ़ौज और पुलिस के सहूलती निज़ाम को तबाह करना, हमलो नकल के ज़राए यानी ट्रांसपोर्ट को तबाह करना, रेलवे लाइन को सबोताज करना, इस तरह के अमल से दुश्मन को इक़्तिसादी नुकसान भी पहुँचेगा और इनके अंदर अफरा तफरी फैलेगी। लॉजिस्टिक यानी फ़ौज और पुलिस के सहूलती निज़ाम को तबाह करना, हमलो नकल के ज़राए यानी ट्रांसपोर्ट को तबाह करना, रेलवे लाइन को सबोताज करना, इस तरह के अमल से दुश्मन को इक़्तिसादी नुकसान भी पहुँचेगा और इनके अंदर अफरा तफरी फैलेगी।
सुना आपने, रेलवे टेक नेट, जो नेटवर्क है उसको पूरी तरह से नुकसान पहुंचाना, इससे दुश्मन में अफरा तफरी मचेगी, जाती नुकसान पहुंचेगा। ये दरअसल पाकिस्तान के आतंकी फरतुल्लाह गौरी का बयान है। कौन है फरतुल्लाह गौरी, अब ये जानकारी आपको दे देते हैं, जिसकी ये भड़काऊ आपने तकरीर सुनी, जिसके जरिए यहां पर स्लीपर सेल को एक्टिव करने की बातें कर रहा था। फरतुल्लाह गौरी दरअसल खतरनाक पाकिस्तानी आतंकी है। दो हज़ार बीस में गृह मंत्रालय ने इस आतंक इसे आतंकवादी घोषित कर दिया था। मोस्ट वांटेड की जो लिस्ट है उसमें इस आतंकी फरतुल्लाह गौरी का नाम शामिल है। फरतुल्लाह लाहौर में बैठकर भारत के खिलाफ तमाम साजिशें रचता है। यहाँ स्लीपर सेल से जुड़ा रहता है, कनेक्टेड रहता है और उनको निर्देश देता रहता है। जैसा अभी निर्देश दिया जो हमने आपको सुनवाया कि कैसे रेलवे नेटवर्क को खराब करना है, कैसे जाती नुकसान पहुंचाना है, अफरा तफरी मचानी। गुजरात में अक्षरधाम हमला जो हुआ था, आपको याद होगा, अक्षरधाम हमला जो हुआ था वो मास्टरमाइंड फरतुल्लाह गौरी ही था जिसने सब कुछ प्लान किया था। रेल जिहाद को लेकर इसने भड़काने की फिर से कोशिश की है, साजिश रची है। बेंगलुरु कैफे ब्लास्ट में भी गौरी का ही नाम सामने आया था और वही गौरी अब प्रोपेगेंडा फैलाने की कोशिश कर रहा है। प्रोपेगेंडा ऑडियो हमने आपको सुनवाया कि किस तरह से ये कह रहा है कि रेल जिहाद फैलाना है। ये उसी घोरी की आवाज थी और प्रोपेगेंडा फैलाकर ये कोशिश करता है कि लोगों में डर और दहशत हो। और यही वजह है यही वजह है कि देखिए इससे पहले भी कई ऐसी घटनाएं होती रही हैं, ये पहली घटना नहीं है। आपको बता देते हैं कौन कौन सी घटनाएं हुई हैं और कैसे इसका भी रेल जिहाद से जो प्रोपेगेंडा वीडियो फ्लोट हुआ है उसके बाद रेल जिहाद से सीधा कनेक्शन सामने आ रहा है। चलिए जानकारी जल्दी से आपके सामने रख देते हैं। जब हम कह रहे हैं कि रेल जिहाद से सीधा कनेक्शन आ रहा है तो देखिए सोलह अगस्त की घटना, जहां कानपुर में ही घटना हुई थी। साबरमती एक्सप्रेस, अभी कालिंदी एक्सप्रेस को निशाना बनाने की कोशिश की गई है, उस समय साबरमती एक्सप्रेस टारगेट पे थी। गोविंदपुरी में बोल्डर से ये ट्रेन टकरा गई थी और इंजन समेत बाईस कोचेस डीरेल हो गए थे। जब जांच की गई, पड़ताल की गई तो दावा किया गया कि ट्रैक पर कुछ बांधा गया था और जिसकी वजह से यह घटना हुई, यानी वो भी साजिशन ही घटना हुई थी। चौबीस अगस्त को फर्रुखाबाद में भी ऐसी ही घटना होती है, डीरेल की जो कोशिश होती है। कासगंज जा रही पैसेंजर ट्रेन के आगे लकड़ी का टुकड़ा लकड़ी का टुकड़ा ट्रैक पर रख दिया गया, ट्रैक पर उसे सेट कर दिया गया ऐसे कि ट्रेन की स्पीड कम होने से पहले ही वो डिरेल हो जाए, लेकिन ट्रेन की स्पीड कम थी, ऐसे में यह हादसा टल गया। तो ये दो हादसे तो हमने आपको पहले के बताए और आज का भी हादसा अगर ले लें, जो जानकारी मिल रही है, जिस तरह से कोशिश की गई कानपुर में, तो वो भी यही बताता है कि ये जो साजिश है सरहद पार से चली आ रही है और स्लीपर सेल्स एक्टिव हो गए हैं, लेकिन सुरक्षा एजेंसियां भी उतनी ही तेजी से एक्टिव दिखाई दे रही हैं। और आपको बताएं कि यह हादसा जो कल हुआ है ये बड़ा हो सकता था और नुकसान हो सकता था। जो कहा जा रहा है कि कई यात्रियों की जान जा सकती थी, उसकी तैयारी पूरी थी।